दोस्तों, रिसर्च में ये बात एकदम साफ हुई है कि जब भी हमारे बैंक अकाउंट में एक सफिशिएंट अमाउंट में पैसा हो, ज्यादा या कम, हम उसे खर्च कर ही देते हैं। वो जैसे कि हम कई बार कहते हैं ना कि यार आजकल के टाइम में अगर गलती से दो हजार रुपए के नोट का चेंज हो जाए तो एक दिन में ही पूरे दो हजार कैसे खत्म हो जाते हैं पता ही नहीं चलता। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर ऐसा क्यों होता है और बार-बार क्यों होता है? इसे आप ह्यूमन साइकोलॉजी का एक हिस्सा समझ लीजिए। जैसे कि कोई चीज तेजी से आपके ऊपर गिर रही है तो जाहिर है कि आप उसे रोकने के लिए एकदम से रिएक्ट करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि आप उसे रोकने में कैपेबल हैं। आप अपने हाथों का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप उस जगह से हट सकते हैं। ठीक वैसे ही जब मौजूदा समय में आपके दिमाग में ये बात फिट है तो ऑटोमेटिकली आपके वो पैसे खर्च नहीं होंगे, बल्कि मोस्टली आप उन पैसों को खर्च करने की वजह ढूंढेंगे। दूसरे शब्दों में बहाना। तो दोस्तों, वॉरेन बफेट ने सेविंग्स की हकीकत को बताते हुए एक बात कही थी कि do not save what is left after spending but spend what is left after saving. यानी कि आप उस अमाउंट को सेव ना करें जो कि आपके खर्च करने के बाद बच जाती है, बल्कि आप उस पैसे को खर्च करें जो सेव होने के बाद बच जाती है। तो बचत के Gullak को भरने का एक खास मंत्रा तो यही है कि आप अपनी सेविंग्स को ऑटोमेटेड कर सकते हैं, यानी मंथली आपकी जो भी सैलरी आ रही है उसमें से सबसे पहला वो अमाउंट ऑटोमेटिकली कट हो जाना चाहिए जिसे आप अपनी सेविंग्स के तौर पर रखेंगे। उसके बाद ही किसी भी तरह का खर्च कर सकते हैं। मान लीजिए कि अगर अभी आप कुछ नहीं बचा रहे हैं तो शुरुआत में 10% या 5% या 1% बचाना भी आपके लिए बहुत बड़ा कदम है। लेकिन आपके मौजूदा हालात चाहे जैसे भी हों, आपको अपने लिए 50% का गोल यानी कि 50% का गोल तो बनाकर रखना ही चाहिए। जैसे कि पैसे बचाने के मामले में युवराज सिंह ने क्रिकेट की ही भाषा में एक बहुत अच्छी बात कही है कि एक दो रन लेते रहो और नजरें जमा लो, इसके बाद ही छक्के मारो। अब आप ये भी कह सकते हैं कि कहना और करना दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। बिल्कुल सही बात। लेकिन दोस्तों, मीलों का दिखने वाला ये फासला पल भर का भी हो सकता है अगर आपकी तरफ से एक छोटी सी शुरुआत हो जाए। तो चलिए, आप बचत से अभी थोड़े फासले पर हैं तो उस फासले को कम करते हुए सबसे पहली बचत की बात करते हैं, जो हमारे लिए जरूरी तो है लेकिन उस पर जरूरत से ज्यादा खर्च करना बिल्कुल जरूरी नहीं है। तो कहते हैं ना, परिवार के बिना हर खुशी अधूरी होती है, फिर चाहे वो किसी त्योहार की खुशी हो, जिंदगी में किसी नई शुरुआत की खुशी हो, या फिर घर में किसी आने वाले नए सामान की खुशी हो या नए मेहमान की खुशी हो। अगर आप नाइन्टीज के जमाने को जी चुके हैं तो आपने उस पल को भी जरूर जिया होगा जब घर में टीवी, फ्रिज या कोई भी इस तरह का सामान आने पर खुशी का ठिकाना नहीं रहता था और वो खुशी सिर्फ हम तक नहीं बल्कि पूरे मोहल्ले तक पहुंचती थी। खैर, समय के साथ ये चीजें घर आना आम सी बात हो गई, लेकिन जितना इन चीजों को लेना हमारे लिए इजी होता गया, उतना ही हमारी पॉकेट का खर्चा भी बढ़ता गया। तो आप मानिए ना मानिए, लेकिन आप खुद कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि आप होम appliances पर पर ईयर कितना खर्च करते हैं। आज के समय में हम होम appliances लेते हुए जरूरत से ज्यादा मार्केट के ऑफर्स, न्यू फीचर्स, आस पड़ोस की सलाह को अहमियत देते हैं, जिससे इन टोटलिटी आप कभी भी अपने बचत के Gullak को सेव नहीं रख पाते। तो अगर आप अपने बचत के Gullak को भरने की सच में चाहत रखते हैं तो अगली बार कोई भी होम अप्लायंस लेते हुए इन बातों का ख्याल जरूर रख सकते हैं, जिसमें सबसे पहला है अपनी जरूरत को समझना। दोस्तों, वो कहते हैं ना, necessity is the mother of invention. हम इंसानों ने आदि मानव से लेकर आधुनिक मानव तक के सफर को तय किया है और जैसे जैसे इंसान के दिमाग का विकास होता गया, उसके जीने के तरीके भी बदलते गए। हमने एक एक करके अपनी जरूरत के हिसाब से चीजों का आविष्कार करना शुरू कर दिया। जब इंसान को खाना पकाकर खाने की जरूरत महसूस हुई तो उसे अनाज की खोज कर दी। जब उसे एक छत की जरूरत महसूस हुई तो उसने अपने रहने के लिए घर भी बना लिया। तो ये इस बात का एक अच्छा एग्जाम्पल है कि आपकी जरूरत को आपसे बेहतर और कोई नहीं समझ सकता। लेकिन इस मॉडर्न एरा में आज के आधुनिक मानव की सोच इन सब चीजों से भी आगे निकल चुकी है। यहाँ पर मेरे कहने का मतलब ये है कि अब हम जरूरत से ज्यादा सामने वाले की जरूरतों के हिसाब से काम करते हैं। वो अंग्रेजी भाषा का एक शब्द है ना, कॉम्प्लेक्स, तो ये शब्द हमारी लाइफ की डिक्शनरी का एक हाईलाइटेड वर्ड बन चुका है। कैसे? वो ऐसे कि अगर पड़ोसी के घर में डबल डोर फ्रिज आ गया, आज ऑफिस के साथ वाले एम्प्लॉय ने शानदार चमचमाती कार ले ली, बस वहीं से समझ लीजिए ये कॉम्प्लेक्स नाम का शब्द आपके दिलो दिमाग में घर बना लेता है। तो आपकी पॉकेट चाहे उस समय आपका साथ दे या ना दे, आप भी वही चीज अपने घर लाने की जद्दोजहद में लग जाते हैं। इसलिए होम अप्लायंस में होने वाले बिना वजह के खर्च से आप तब ही दूर रह पाएंगे जब आप जरूरत और शौक में अंतर को समझेंगे। इसके बाद बात करें दूसरी इंपॉर्टेंट चीज की, यानी रिसर्च वर्क। दोस्तों, इंडिया में आप जानते हैं कि कुछ मिले ना मिले, लेकिन लोगों की सलाह एकदम मुफ्त मिल जाती है। जी हाँ, सलाह। अक्सर ये सलाह हमारे बचत बैंक पर एक बहुत बड़ा वार करती है, स्पेशली तब जब आपको अपने घर के लिए कोई नया सामान लेना हो। अक्सर ऐसा देखा जाता है कि हमें कोई भी होम अप्लायंस लेना है तो आप आज की टेक्नोलॉजी या मार्केट रिसर्च से ज्यादा दोस्तों, आस पड़ोस या रिश्तेदारों के एक्सपर्ट एडवाइस पर विश्वास करते हैं। लेकिन ऐसे में सामने वाले का कुछ जाए ना जाए, पर हाँ, कई बार ऐसा हो जाता है कि आपके घर वो चीज नहीं आती जिसकी आपको सही मायनों में जरूरत है। तो कोई भी इलेक्ट्रॉनिक या होम appliances लेने से पहले आप इन छोटी-छोटी बातों का अगर ध्यान रखेंगे तो आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा। जैसे कि आप उस अप्लायंस के हर मॉडल की स्पेसिफिकेशन, उसके फीचर्स को समझ सकते हैं, वो क्या आपकी जरूरत के पैरामीटर के साथ मैच होते हैं ये भी जान लीजिए। और सबसे जरूरी कि उस अप्लायंस को लेकर आपकी सेविंग्स कितनी होने वाली है। जैसे इलेक्ट्रिक सेविंग्स के मामले में उसे कितने रेटिंग्स मिले हैं, वो एनर्जी स्टार सर्टिफाइड अप्लायंस है कि नहीं। साथ ही आजकल आपको बहुत से ऐसे प्लेटफॉर्म्स मिल जाएंगे जहां पर आपको कस्टमर रिव्यूज भी देखने को मिल सकते हैं। आप उन रिव्यूज को भी पढ़ सकते हैं और उसके साथ ही अगर मार्केट में कोई न्यू इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस आया है तो आपको उससे जुड़े एक्सपर्ट्स के कई आर्टिकल्स भी मिल जाएंगे जो कि आपको उस अप्लायंस की स्पेसिफिकेशन को समझने में बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। तो इन टोटलिटी कहा जाए, अगर आप अपनी जरूरत और मर्जी के हिसाब से कोई भी होम अप्लायंस लेते हैं तो ज्यादा बेहतर है, ना कि दूसरों की सलाह पर। इसके बाद बात करें नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की, यानी क्वालिटी प्रोडक्ट ही लेना। दोस्तों, अक्सर ये भी देखा गया है कि हम थोड़े से पैसे बचाने के चक्कर में अपना बहुत बड़ा नुकसान कर बैठते हैं। हम में से कई लोग जब भी किसी इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस को लेने जाते हैं तो दिमाग में क्वालिटी नहीं बल्कि सिर्फ सेविंग्स का पॉइंट ही रखकर जाते हैं और इस थॉट के साथ हम घर ले आते हैं एक ऐसा सामान जिसे हमने कम दाम पर तो खरीद लिया और आप बड़ी खुशी के साथ इस नतीजे पर भी पहुंच गए कि आपने अपने पैसे बचा लिए, लेकिन अफसोस कि ये आपकी बचत नहीं बल्कि नुकसान होता है। जी हाँ, क्योंकि अच्छे इलेक्ट्रॉनिक आइटम या किसी भी तरह का होम अप्लायंस लेने का फायदा तभी है जब आपको एक बेहतर क्वालिटी मिले, जैसे कि एनर्जी सेविंग्स या फिर वो प्रोडक्ट लॉन्ग टर्म तक चले। इसलिए आपका आज का लिया हुआ वो अच्छा होम अप्लायंस आपको लंबे समय तक का सुकून दे सकता है। ऐसे ही ध्यान रखना जरूरी है लास्ट ईयर के मॉडल को ही परचेज करना। दोस्तों, ऐसा आप लोगों के साथ भी होता होगा ना कि मार्केट में कोई न्यू प्रोडक्ट जब भी लॉन्च होता है और आपने कुछ दिन पहले ही उससे पुराना मॉडल लिया हो तो आपको ऐसे में बहुत अफसोस होने लगता है कि काश आप कुछ दिन और रुक जाते तो वो न्यू मॉडल आपके घर पर होता। लेकिन सच तो ये है कि आप बहुत बड़ी गलती करने से बच गए। जी हाँ, गलती, क्योंकि इस मामले में ओल्ड इज गोल्ड वाली स्टेटमेंट लागू होती है। वो ऐसे, देखिए, जब भी आप कोई भी ऐसा होम अप्लायंस मार्केट से लेते हैं जो एकदम लेटेस्ट है, तो ऐसे में चाहे आप उसके स्पेसिफिकेशन के बारे में कितना भी जान ले, लेकिन उसकी परफॉर्मेंस के रिव्यू आप फिर भी नहीं जान पाएंगे। क्योंकि जब आप कोई लास्ट ईयर वाला मॉडल लेते हैं तो ऐसे में मौजूदा समय तक बहुत से लोगों ने उसे ऑलरेडी यूज कर चुका होता है और जिसने उसे यूज किया है वो आपको उससे जुड़ा एक अच्छा रिव्यू दे सकता है, बजाय उस नए मॉडल के जो अभी लेटेस्ट मार्केट में आया है।
और किसी ने यूज भी नहीं किया है। ऐसे ही कुछ भी लेते वक्त वारंटी कार्ड लेना भी जरूरी है। दोस्तों, जाहिर सी बात है कि अगर आप कोई होम अप्लायंस खरीदेंगे तो कभी ना कभी उसकी फंक्शनिंग में कुछ प्रॉब्लम तो आ सकती है या फिर वो टूट फूट भी सकता है। अब जब भी ऐसा हो तो आपके पास वारंटी कार्ड होना चाहिए, इसलिए आप सभी बिल्स या वारंटी कार्ड के स्लिप संभाल कर रख सकते हैं और हर फोल्डर में प्रोडक्ट मैनुअल, वारंटी की कॉपी और रसीद रख सकते हैं। तो ऐसे ही जब भी आप कोई नया आइटम खरीदते हैं तो उसके साथ बॉक्स में एक नया फोल्डर ऐड कर देंगे। इस तरह से उस प्रोडक्ट में कोई भी अगर प्रॉब्लम आती है तो आप आसानी से शॉप में वारंटी कार्ड दिखाकर मदद ले सकते हैं। और दोस्तों, अब अगली इंपॉर्टेंट बात जिस पर ध्यान देना चाहिए और वो है पेशेंस रखना। वो कहते हैं ना, आपका जरा सा धैर्य यानी पेशेंस आपकी ढेर सारी बुद्धिमानी से कई गुना बेहतर है। तो यहाँ ये बात मैं आपको इसलिए कह रही हूँ क्योंकि आप अगर चाहते हैं कि आपकी बचत की कश्ती जल्दबाजी के बवंडर से ना टकरा जाए तो ध्यान रखिएगा कि घर के लिए लिया जाने वाला कोई भी सामान जल्दबाजी में नहीं बल्कि पूरे इत्मीनान और रिसर्च के साथ लिया जाए। ऐसे में आप महिलाओं की बहुत अच्छी हैबिट का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी जब भी वो कोई सामान लेने जाती हैं तो हजारों चीजें छांट कर पूरे मार्केट को स्कैन करने के बाद ही कोई सामान लेती हैं। तो बस यही चीज होम appliances लेते हुए भी फॉलो कर सकते हैं। अब ये मत कहिएगा कि क्या पता उस समय आपके पास जो पैसे हैं वो आपके मार्केट रिसर्च करने तक खर्च हो जाएंगे। तो इस बात का सोल्यूशन तो यही है कि आप उस अमाउंट को अलग से रख कर भूल जाएं और अगर आपकी कोई ज़रूरत है तो आप उस पैसे को यूज कर सकते हैं जिन्हें आपने खर्च के लिए अलग से रखा है। तो दोस्तों, उम्मीद है कि अब अगली बार जब भी आप कोई होम appliances लेने जाएंगे तो इन सभी बातों का ध्यान जरूर रखेंगे ताकि घर में आने वाला हर एक नया सामान आपको खुशी दे, ना कि आपकी परेशानी का कारण बने। तो इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब Gullak के अगले एपिसोड में हम जानेंगे कि होम appliances के बाद आप ऑटोमोबाइल्स पर होने वाले डेली खर्चे को कैसे कम कर सकते हैं।